सो दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं आज संडे और संडे को हम करते हैं कमेंट सेशन और कमेंट सेशन में हम ऐसे कोई पांच कमेंट लेते हैं जिनके हम वीडियो के माध्याम से रिपलाइ दिने को से करते हैं और उनसे जोड़े जो भी लोग हैं या मतलब ऐसे किसी और के सवा आज हम बात करने वाले हैं फिर से कमेंट सेशन की उन पांच ऐसे कमेंट की जो से लोगों की हेल्प हो सके और साथी साथ उन लोगों को भी पता चल सके जिनके ऐसे ही कुछ सवाल हैं सबसे पहले आज कमेंट लेते हैं आज कमेंट है आसीजच जानी जी का एक तो दूम का जबाब आए कि आप पहले आज एक में currency कीजिए। बट मेरी सबसीडी तो थर्ड स्टेज पर है तो फिर उसमें HFC क्या करेगा देखिए असीज जी आप नहीं को फिर से रिपलाई करिए और उनको बताईए कि सर हमारे थर्ड स्टेज पर है और यहां पर बैंक कोई हल्प नहीं करेगा आपको ही हल्प करने पड़ेगा और आप को मुझे आपसे मुझे जानना इस्टेज पगेरा जो भी आपने लिखा उस चीज के लिए उनको फिर से बताईए इस तरहीं से दुबारह से मेल करिये हो सकता किसी कारण से उन्हों mail का इस तरीके से reply कर दिया हो लेकिन आप दुवारा से reply कर सकते हैं और वांकी लोगों से मैं यही कहना चाता हूँ third stage के बाद आप NHB को ही mail करना चाहिए कोई उसमें bank भी कुछ नहीं कर सकता जैसा कि government की जो guideline है उसमें भी ऐसा लिखा हुआ है तो आप आसी जी एक बार फिर से mail कर दीजिए इसमें अब हम अपना अगला comment लेते हैं सागर पाड़ेल जी करें सार मैंने ICIC HFC का home loan insurance किया है और one time payment में 59,000 रुपीज लिए है bank ने हम से क्या foreclosure के बाद insurance की बागी रकम बापिस निकाल सकते हैं क्या बिलकुल सागर जी आप अगर loan foreclosure कराते हैं और आपका जो भी tenure है आपका total उसमें से जितने भी बचे हुए tenure है उसके हिसाब से आप अपना पैसा बापिस ले सकते हैं insurance का लेकिन insurance कौन सा है reducing वाला है fix वाला है ये भी आपको पता होना चाहिए आप insurance policy पढ़ ले अगर fix वाला होगा तो आपको पैसे बापिस मिल जाएंगे ठीक है reducing वाला भी होगा तब भी उसमें कुछ पैसे तो आपको बापिस मिल जाएंगे so insurance का पैसा बापिस ले सकते हैं अगर आप फुर close कराना चाहते हैं अब इसमें अपना तीसरा comment लेते हैं यह तीसरा comment है सेम सालवी जी का सेम जी कह रहे हैं कि subsidy लेने के बाद क्या home loan close कर सकते हैं अगर कर सकते हैं तो क्या subsidy वापिस देनी पड़ेगी देखिए subsidy देने के बाद मतलब लेने के बाद आपको loan close करना चाहते हैं तो कर सकते हैं इसमें subsidy बापिस जाने के कोई भी बात नहीं है देखें जैसा मैं आपको बता रहा था पहले भी कि subsidy आपके account में आ जाएगी और उसके बाद जो subsidy का amount minus होने के बाद ही आपको outstanding amount देखेगा आपके account में यहीं आपको home loan account को उसमें आपका outstanding जो देखेगा वो subsidy minus होने के बाद देखेगा तो जो outstanding amount है वही आप पे करेंगा आप बांकी का amount तो पे करी नहीं रहें तो इसमें subsidy बापिस जाने कोई बात ही नहीं क्योंकि आप amount ही उतना पे कर रहा है जो subsidy minus होने के बाद बच रहे तो PMAY subsidy के लिए minimum loan tenure कितना होना चाहिए देखे अजीत जी पूरे subsidy लेने के लिए minimum 20 साल का loan tenure होना चाहिए उससे कम होगा तो subsidy आपकी कम आईगी उससे ज्यादा कितना भी रहे लेकिन minimum आपका 20 साल का होना चाहिए इसके लिए मैं अलग से कई वीडियो बना चुका हूँ कई वीड प्रोपर्टि इंस्ट जरूरी है लोग ले रखा है तो या बेटर इस होम लोन इंस्ट बेकाज अगर इंसान है तो सब कुछ है देखिए रद्न जी यहां पर देख प्रोपर्टि इंस्ट आप अपने जरूरत के इसाफ से मतलब आप ऐसी जगह रहते हैं जहां आपके प्रोपर्टी को नुकसान होने के खत्रे जादा है आपका प्रोपर्टी आप बनवाने में पैसा ज्यादा खर्च होता है लेकिन वहां पर अगर कोई नुकसान हो गया तो फिर पैसे ज्यादा लगते हैं अगर आपको प्रोपर्टी इसको रिपेर करना कुछ भी तो एसी जगह पर प्रोफट इंसुरेंस लेना झरूरी हो जाता है। मानलों कहीं भूकम बहुत जदा आते, कहीं भार्ड बारिस बहुत जदाती हैं। कही लाग्राण में बहुत आतीsama है। तो इस जगहीं बारबार आपका मकान खराब होता है। कुछ भी होता है। आप हर बार हर जे сок से पैसे लगा के नहीं करवा सकते इसलिए जरूरी 있을ky नहीं कि आपको लेना है लेनाँ थो लह प्रोफिन िरिफ अडिए ले ने भी बात नहीं है लेक्ति-लेक्स दिसली बात बात प्रॉपघ करें हैं झो इसलिए को यह लोन हमारा अगर बिचसए तो नहीं लेना चाहते तो नहीं ले सकता है ऐसा मेंडेटरी नहीं है अगर देखें तो आज यह थे पांच कमेंट जिसमें हमने अलग अलग कुछ चीजे जानी इंस्वरेंस के बारे में जाना और बाकी अलग अलग सवाल थे कुछ नए सवाल थे इस बार तो थोड़ा अच्छा लगा बताने में हर बार कुछ कॉमन सवाल नहीं थे तो हो सकता कि यह सवाल सुनके अगर आपका भी ऐसी कुछ सवाल है तो आपको भी जबाब मिल जाएगा तो उम्मीद करता हूँ आज का एक कमेंट सेशन आपको अच्छा लगा होगा अगर अगर अच्छा लगा तो अपने दोस्तों परीजनों में सेर करें और उन लोगों को भी सेर करे जो होम लोन लेना चाहते हैं सबसीडी लेना चाहते हैं इंस्रेंस लेना चाहते हैं जिससे उनकी भी हैल्प हो सके बैंकिंग और फैनेस की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें सो मिलता है नेस वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जहिंद